दूसरे दिन से ही मीराबाई तो अपने सहज सेवा में लग गई ठाकुर जी की में। और अब महाराज कुंभा भी चल बसे थे, तो मेवाड़ की राज्य गद्दी छोटे भाई को प्रदान कर दी गई और ऊदाबाई और विक्रमादित्य राजा अब मेवाड़ के राजा हैं, वे ही अब मेवाड़ को संभालते हैं। <clears throat> मीराबाई तो बस अपने गोपाल जी की सेवा में, गिरधर की सेवा में सदा मग्न रहती हैं। जब से विक्रमादित्य राजा राजा बने मेवाड़ के, मीराबाई के जाकर के उन्होंने कई सारी प्रतिबंध लगा दिए कि अब आपका मंदिर जाना बंद, वहां नाचना गाना बंद। हमारे पहले भाई को ले गई, हमारे पिताजी भी चले गए, हमारे पूरे कुल खानदान को आपने सर्वनाश कर दिया। आपको जो करना है महल के भीतर रह करके करिए, अब आप बाहर आना जाना बंद कर दीजिए। मीराबाई बोली मुझे रोक लो, मेरे ठाकुर जी को थोड़ी रोक पाओगे, ठाकुर जी तो खूब आएंगे खूब जाएंगे, वे तो खूब कृपा करेंगे, मुझे कोई आवश्यकता नहीं बाहर जाने की, मेरे तो ठाकुर जी भीतर ही आ जाएंगे। और मीराबाई लगी अपने ठाकुर जी की सेवा। ज्यों ज्यों संकट बढ़ते जा रहे हैं त्यों त्यों मीराबाई की भक्ति और पुष्ट होती जा रही है। मीराबाई का एक प्रसिद्ध पद सब गाते हैं, मेरे तो गिरधर गोपाल। कोई आकर के कहता, हे मीराबाई आपको कभी स्मृति नहीं होती भोजराज की? अच्छा, इस बीच में बंधुओं एक बात और हुई कि मीराबाई की जन्मदात्री मां के भी प्राण निकल गए। मीराबाई ने उस दिन भी केवल जन्मदात्री मां को याद किया, खूब रोई, लाल जी से बोली मेरी मैया को सदगति देना, मेरे सुख के लिए बहुत विचार करती थी, मैं खुश रहूं, मैं प्रसन्न रहूं, ऐसा भाव करती थी। और तो और मुझे मेरे बींद से मिलाने वाली मेरी मैया ही तो थी, पहली बार उन्होंने ही तो बताया था कि तुम मेरे पति हो, इसलिए मेरी मां पर कृपा करना। ये सब स्थितियां देखकर के कोई सामान्य व्यक्ति पागल ही समझता था मीराबाई को। वो कहते तुमको अपनी मां की याद नहीं आती, अपने पति के बारे में कभी चिंतन नहीं होता, ये सब बातें तुम्हारे हृदय में क्यों नहीं आती, तुम किसको अपना मानती हो?
मेरे तो गिरधर गोपाल, मेरे तो
गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
दूसरो न कोई, दूसरो न कोई, मेरे तो गिरधर
गोपाल, दूसरो न कोई, दूसरो न कोई।
सब लोग गाओ। मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
दूसरो न कोई, दूसरो न कोई, मेरे तो
गिरधर गोपाल।
भाई छोड़िया बंधु छोड़िया छोड़िया जग सोई, भाई छोड़िया बंधु छोड़िया छोड़िया जग सोई, भाई छोड़िया बंधु छोड़िया छोड़िया जग सोई, भाई छोड़िया बंधु छोड़िया
छोड़ा जग सोई।
साधुअन संग बैठ बैठ, साधुअन संग बैठ बैठ, साधुअन संग बैठ बैठ, साधुअन
संग बैठ बैठ,
लोक लाज खोई रे, मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
दूसरो न कोई, दूसरो न कोई, मेरे तो
गिरधर गोपाल, दूसरो न कोई, दूसरो न कोई।
बोलो गिरधर गोपाल की जय। असुअन जल सींच सींच प्रेम बेल बोई, असुअन जल सींच सींच प्रेम
बेल बोई,
असुअन जल सींच सींच प्रेम बेल बोई,
असुअन जल सींच सींच प्रेम बेल बोई।
ओ अब तो बेल फैल गई, अब तो बेल फैल गई, अब तो बेल फैल गई,
अब तो बेल फैल गई,
और आनंद फल होई रे मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
दूसरो न कोई, दूसरो न कोई, मेरे तो गिरधर
गोपाल, दूसरो न कोई, दूसरो न कोई।
ओ भगत देख राजी होई, जगत देख रोई, भगत देख
राजी होई, जगत देख रोई,
हाँ भगत देख राजी होई, जगत देख रोई, भगत देख
राजी होई, जगत देख रोई।
हे दासी मीरा लाल गिरधर, दासी मीरा लाल दासी मीरा लाल गिरधर, दासी मीरा तारो अब मोहे रे मेरे तो गिरधर गोपाल,
गिरधर, लाल गिरधर, मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
दूसरो न कोई, दूसरो न कोई,
मेरे तो गिरधर गोपाल, दूसरो न कोई, दूसरो न कोई।
ओ मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
मेरे तो गिरधर गोपाल,
हे गिरधर गोपाल,
गिरधर गोपाल,
हाँ गिरधर गोपाल,
गिरधर गोपाल,
ओ गिरधर गोपाल।
गिरधर गोपाल।
बंधुओं, एक पंक्ति में गाता हूं ना कथा में, देता है कन्हाई जिसे प्रेम की दिशा, सब विधि उसकी लेता है परीक्षा। जितने मीराबाई के भक्ति में सहायक थे, ठाकुर जी ने सबको धीरे धीरे बुला लिया अपने पास। देखो, सबसे पहले राव दूदा जी, सबसे पहले उनको बुलाया। उसके बाद उनके जीवन में जो दो तीन संत पधारे, जिन जिन की कृपा से मीराबाई के हृदय में भक्ति का उजागर हुआ, चार चार पांच पांच दिन के संग के अंतराल में ऐसा कुछ हुआ कि उन संतों को भी मेड़ता से जाना पड़ा। जैसे तैसे मीराबाई का भाई, बड़ी माँ का बेटा, थोड़ा थोड़ा मीराबाई के संग हो रहा था, तो फिर मीराबाई का ब्याह हो गया बेचारे को, वो भी संग नहीं रह पाया। पति, भगवान करे सबको ऐसा मिले जैसा भोजराज प्राप्त हुआ, वो भी चला गया। और फिर आप मीरा चरित्र देखेंगे तो कहीं कहीं ऐसा भाव भी दिखता है कि भोजराज के पिताजी राजा कुंभा भी मीराबाई के थोड़े पक्ष में रहते थे। उनको अच्छा लगता था कि हमारी बींदड़ी, हमारे लाला की बेट पत्नी इतना अच्छा गाती है, श्रृंगार करती, सेवा करती है। वो भी थोड़े पक्ष में थे मीराबाई के, वो भी चले गए। अब मीराबाई केवल और केवल अपने विपक्षियों के बीच में रह गई हैं।
मानो ठाकुरजी प्रत्यक्ष परीक्षाएं प्रकट कर रहे हैं मीराबाई के लिए। बोले अब करो भक्ति। <laughs> मैं कथा में कहा करता हूं बंधुओं, धार जिस तरफ है उस तरफ तो जिसको नहीं चलानी आती होगी वो भी नाव चला देगा, क्योंकि धार में तो नाव चली जाएगी अपने आप। लेकिन विपरीत धार हो और नाव तुमको वहां पहुंचानी है तब चला के दिखाओ। अनुकूल परिस्थिति में भजन तो कोई भी कर लेगा, भजन करके दिखाओ प्रतिकूलता में। लेकिन मीराबाई के चरित्र में देखने को मिलता है कि जैसे जैसे प्रतिकूलताएं बढ़ रही हैं त्यों त्यों मीराबाई और ठाकुर जी के समीप। अब तो मीराबाई के साथ में कोई भी नहीं है मीराबाई के पक्ष लेने वाला, और उस स्थिति में मीराबाई अपने ठाकुर जी की सेवा करती हैं। राजा विक्रमादित्य उसने मीराबाई का बाहर आना जाना बंद करा दिया, बोले जो करना है भीतर रह करके करो आदि आदि। और साथ में विक्रमादित्य की सहायता करती थी उदाबाई, वो तो पहले से ही खींची हुई थी, उसको नेक के रूप में तुलसी माला जो दे दी थी मीराबाई ने, वो तो तब से ही परेशान बैठी थी। और उसको भी समय मिल गया कि अब तो भाई भाई भी नहीं है, पिताजी भी नहीं है, कोई नहीं है, अब मीराबाई को खूब परेशान करेंगे। अच्छा, परेशान करने का कोई उनका भी भाव नहीं था, बेचारों को क्यों दोष दें। पर मीराबाई रोज कुछ उत्सव कर रही हैं, कभी कुछ कर रही हैं, कभी नाच रही हैं, कभी गा रही हैं, कभी लिए तानपुरा बढ़िया सुंदर गीत गा रही हैं, संगीत हो रहा है, ढोल नगाड़े बज रहे हैं। ये भी विचार नहीं करती कि आज दिन कौन सा है। कभी कभी परिवार में किसी किसी पूर्वज की तिथि का उत्सव होता था तो घर में थोड़ा शोक संवेदना घर में सब लोग करते थे, पर मीराबाई तो आज किसी और ही भाव में, वहां ढोल नगाड़े ताशे बज रहे हैं। इन सब भावों से घर के लोग बड़े परेशान। उदाबाई अपने भाई के पास बैठी थी, बोले अब तुम राजा हो, तुम्हारे हाथ में सत्ता है, तुम चाहो जो कर सकते हो। बोले क्या करें? बोले कि बाहर तो सब सुखी हैं लेकिन घर में ही दुखी हैं मीरा की वजह से। बोले सारे दुख की जड़ है वो मूर्ति जो इसके संग आई है गिरधर ठाकुर जी की, भैया उसी को ठिकाने लगवाओ। बोले कैसे करें, क्या करना पड़ेगा? उदाबाई बोली हमारे यहां कैद खाने में इतने सारे कैदी हैं, उसमें से कोई बढ़िया वाला चोर ढूंढवाओ और चोर से गिरधर लाल की चोरी करवा दो, और चोरी करवा करके उसको कुआं में फिंकवा दो, और इसी के उपहार में उस चोर को मुक्त कर देंगे। ये ठाकुर जी जा दिन चले जाएंगे हमारे महल से, वा दिन से मीरा बिल्कुल शांत हो जाएगी, दासी बन जाएगी हम दोनों की। विक्रमादित्य बोले बहन बहुत बढ़िया बात। कैदियों को बुलाया गया, बोले इन कैदियों में सबसे बढ़िया चोर कौन सा है? उस चोर को बुलाया गया। बोले सुनो तुमको एक काम करना है। बोले क्या? हमारे महल में एक रानी रहती है मीरा, उसके ठाकुर जी हैं गिरधर, उनको चोरी करना है, चोरी करके अर्धरात्रि में और उसको ले जा करके कुआं में फेंक दो। चोर बोला ये तो बहुत सरल काम है, मैं कर दूंगा। मीराबाई रात्रि में ठाकुर जी के श्रृंगार बढ़ा करके, ठाकुर जी का श्रृंगार हल्का करके, ठाकुर जी के चरणों में सुंदर इत्र की मालिश करके, ठाकुर जी के हाथ पांव दबाते भये अपने संग सुलाती हैं। और थोड़ी देर अपने संग सुलाने के बाद फिर ठाकुर जी की शयन शैया पर ठाकुर जी को विराजमान कर देती हैं। बंधु, मीरा चरित्र से सेवा भी सीख पाएंगे, सेवा कैसी होनी चाहिए। आप कुछ ना भी करो तो एक काम हमारे कहने से किया करो, अपने अपने घर के ठाकुर जी के रात्रि में शयन के समय, अभी गर्मी का समय, अब आपके गांधी धाम में सर्दी पड़ती है दिसंबर जनवरी में, थोड़ी बहुत पड़ती होगी, तो सर्दियों के समय में घी की मालिश, और अभी गर्मियों के समय में बढ़िया सुंदर खस का इत्र हो, गुलाब का इत्र हो, ऐसे सुंदर इत्र, ठाकुर जी की पोशाक हल्की करके और फिर चरणों में बढ़िया ठाकुर जी के चरण दबाओ, और इस भाव से दबाओ कि ठाकुर जी आप पूरे दिन ऐसे ही बैठे रहते हो, लड्डू गोपाल ऐसे ही बैठे रहते हैं, त्रिभंगलली ठाकुर जी ऐसे ही बैठे रहते हैं, आपके पांव थक गए होंगे, हाथ पीड़ा में भर गए होंगे, ठाकुर जी अब आप सहज हो जाना। ऐसे ठाकुर जी के हाथ पांव दबाया करो रात्रि में। सेवा सवेरे भले ही विस्तृत ना हो, लेकिन ठाकुर जी का रात्रि शयन अच्छा होना चाहिए, इस बात का विचार किया करो। आप निश्चित मानिएगा ठाकुर जी का शयन बढ़िया होगा ना, स्वप्न में ठाकुर जी पधारेंगे, निश्चित उनका दर्शन होगा। शयन बढ़िया कराओ, क्योंकि सुबह तो श्रृंगार करके आप चले गए अपने कामों में, दुनिया भर की दुनियादारी में, रात्रि में कहीं जाना तो है नहीं, कक्ष में सोना है। उस समय ठाकुर जी की बढ़िया शयन की सेवा करके आओ। रात्रि के वस्त्र अलग रखो अपने, वो वस्त्र धारण करो ना धो के, ठाकुर जी को शयन कराने जाओ। और अगर गाना आता हो तो फिर तो कहना ही क्या, बिहाग राग लो और ठाकुर जी को शयन कराओ। बिहाग राग सुना करके ठाकुर जी के नैनों में नींद भर आई, लालन के नैनों में नींद भर आई। ललिता श्री लालन जू की सेज सजावे, विशाखा भरे जल झाड़ी, लालन जू के नैनों में नींद भर आई। बहुत आनंद आएगा। सारी लाइट बंद कर दो मंदिर की, सुंदर दीप जलाओ और दीप के प्रकाश में ठाकुर जी को देखो। सुंदर इत्र लगा के थोड़ी देर निहारो, पद सुनाओ और पद सुनाते सुनाते ठाकुर जी को शयन शैया पे सुलाए दो। और जब थोड़ी देर में बिल्कुल शांत और कुछ नहीं, बस बिहाग का थोड़ा स्वर चल रहा हो, ठाकुर जी के ऊपर थोड़ी देर हाथ ऐसे फेरते हुए, चरण स्पर्श करते हुए, ठाकुर जी को जब नींद लगे भाव की सो गए, दिया उठा के बाहर ले आओ, सो गए ठाकुर जी। बस ऐसे शयन कराओ ठाकुर जी को, निश्चित है स्वप्न में ठाकुर जी आएंगे। मीराबाई ने अपने लाल जी को शयन करा दिया। शयन करा के शयन सैया पे पौड़ा दिए। अब पौड़ा करके मीराबाई तो भाव, ठाकुर जी के भाव साम्राज्य में चली जाती है रात्रि में होते ही। जैसे ही भाव साम्राज्य में गई, इतने में ही चोर आया और चोर को सब मार्ग तो बता ही दिए, तो उदाबाई ने सब उसकी व्यवस्था करी दी थी। चोर आया, आकर के महाराज ठाकुर जी को लिया और लेकर के वो तो सीधे गया। वो जाकर के उसने कहीं ठाकुर जी कुआं में पधरा दिए। रात्रि निकल गई, प्रातःकाल का समय हुआ। सूर्योदय होते ही मीराबाई ने सुंदर दूध भोग, लड्डू भोग ठाकुर जी के सामने पधराए और पधराने के बाद मंगला का पद गाया, ठाकुर जी को उठाने का पद गाया। और जैसे ही पद गाते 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 मीराबाई ने जैसे ही झांपी जी खोली, शयन शैया के ऊपर से वस्त्र हटा करके देखा तो ठाकुर जी वहां नहीं है। आहा, मीराबाई तो बेचैन हो गई। भैरवी, एक पद है बंधुओं, मैंने गाया है लेकिन आज तक कभी कथा में नहीं गाया। वो पद इसी भाव में आता है कि मीराबाई के ठाकुर जी कहीं चले गए, व्याकुल हो गई, अचेत अवस्था में पड़ी हैं। आज सखियां कीर्तन गा रही हैं तो मीराबाई चिल्ला रही हैं, बोले कि अरे मुझे चेतना दिलाने के लिए कीर्तन मत करो, मेरा गिरधर कहां चला गया, अरे हमसे कोई भूल हो गई, अपराध हो गई। गोपी गीत का बैठ करके पाठ करने लगी, बार बार गोपी गीत सुनाने लगी। जोशी जी कहते थे कथा में कि गोपी गीत का पाठ करते ही ठाकुर जी प्रकट हो गए, जरूर मेरे अंदर कोई मान आ गया होगा, मैंने कुछ गलती करी होगी, सेवा में कोई अपराध बन गया होगा, इसीलिए ठाकुर जी चले गए हैं।
गोपी गीत का पाठ सुनाने लगी। सुबह से शाम हो गई, शाम से रात्रि हो गई, रात्रि से पुनः से सुबह। दो दिन हो गए, मीराबाई ने कुछ खाया नहीं, पिया नहीं, बस रुदन कर रही हैं। मेरे मेरे ठाकुर जी कहाँ चले गए, मेरे श्याम सुंदर कहाँ चले गए। खोजने लगी। जैसे ब्रज की गोपियां रास मंडल के बीच से अंतर ध्यान हुए ठाकुर जी को ढूंढती हैं, जड़ चेतन सबसे पूछते।